नमस्कार, next nine news nation देख रहे हैं आप और मैं आपके साथ सलोनी सरीन। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री Mamata Banerjee के भतीजे और टीएमसी कांग्रेस नेता Abhishek Banerjee को ED ने तलब किया है। खबर ये है कि केंद्रीय जांच एजेंसी ने कोयला घोटाले मामले में उन्हें दो सितंबर को पूछताछ के लिए बुलाया है। वह राजधानी कोलकाता स्थित दफ्तर में पेश हो सकते हैं। खास बात यह है कि बंगाल के दोनों नेताओं ने मंगलवार को ही केंद्रीय एजेंसियों पर सवाल उठाए थे। इस मामले में ED मार्च में भी अभिषेक से पूछताछ कर चुकी है। इस मामले में पश्चिम बंगाल के कुछ I P S अधिकारियों के नाम भी सामने आए थे। वहीं टीएमसी के युवा नेता विनय मिश्रा और स्थानीय कोयला संचालक अनूप मांझी इस घोटाले के मुख्य आरोपी हैं। कथित तौर पर वह अभिषेक के करीबी हैं। कोयला घोटाले में पहले सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन यानी सी बी आई ने जांच शुरू की थी। साथ ही ED की जांच भी जारी है। नवंबर दो हज़ार बीस में सी बी आई ने केस दर्ज किया था और आरोप लगाए थे कि हजारों करोड़ रुपए की कीमत का अवैध तरीके से खनन किया हुआ कोयला सालों से ब्लैक मार्केट में बेचा जा रहा है। कि हजारों करोड़ों की कीमत का अवैध तरीके से खनन हुआ कोयला सालों से ब्लैक मार्केट में बेचा जा रहा है। जांच एजेंसी ने आरोप लगाए थे कि ये काम पश्चिम बंगाल के पश्चिमी हिस्से में चल रहे रैकेट की मदद से चलाया जा रहा है, जहां ईस्टर्न कोलफील्ड लिमिटेड कई खदानें चलाता है। आपको बता दें, इक्कीस फरवरी दो हज़ार इक्कीस को सी बी आई की टीम अभिषेक के आवास पर पहुंची और उनकी पत्नी और रिश्तेदार मेनका गंभीर को समन जारी किया। नवंबर दो हज़ार बीस में सी बी आई की तरफ से दर्ज की गई एफ आई आर के आधार पर ED ने पी एम एल ए के प्रावधानों के तहत मामला दर्ज कर लिया है। ED ने दावा ये किया है कि सांसद ने इस अवैध कारोबार से धन जुटाया है। फिलहाल की इस खबर में इतना ही। ऐसी और खबरों के लिए आप जुड़े रहे हमारे साथ।